नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CricBrain यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे मुंबई इंडियंस और गुजरात जायंट्स के बीच जो नेक्स्ट wpl का मैच खेला जाएगा उसके बारे में। यार ऑलरेडी एक मैच खेला जा चुका है जिसमें एक बड़े प्लेयर ने आपको धोखा दिया है। हेले मैथ्यूज की मैं बात कर रहा हूँ। आज के मैच में सेकंड मैच रहने वाला है मुंबई इंडियंस की तरफ से और पहला मैच रहेगा गुजरात जायंट्स का। कौन से बड़े प्लेयर्स आज के मैच में धोखा दे सकते हैं कंडीशन के अकॉर्डिंग? गुजरात अपना पहला मैच खेल रही है, क्या लाइनअप होगी, कौन से इनके चार ओवरसीज प्लेयर को मौका मिल सकता है। काफ़ी सारे लोग ऐसे प्लेयर्स को ट्राई कर रहे हैं जिनको टीम खिलाने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो रहे हैं। जैसे कि लास्ट मैच में भी आपने देखा कुछ लोगों ने काफ़ी बड़े प्लेयर्स को ट्राई किया, टीम ने उनको मौका ही नहीं दिया। कौन से चार ओवरसीज प्लेयर है जिनको टीम खिलाएगी गुजरात वाली। साथ ही साथ आज के मैच में ग्रैंड लीग की कौन सी टीम हो सकती है, डिफरेंट प्लेयर, ट्रंप प्लेयर, सब कुछ हम एक ही वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को आप स्किप मत करना। पसंद आता है लास्ट तक रुकना, वीडियो को लाइक करके आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। चलिए सीधा आ जाते हैं पिच रिपोर्ट की तरफ। उसके पहले अगर आप टेलीग्राम पे भी नहीं आए तो टेलीग्राम का पार्ट भी बन जाओ, क्योंकि जो फाइनल टीम होगी अपडेट के साथ वो मैं आपको यहाँ पे शेयर करूंगा। और अगर आपने लास्ट मैच में नहीं देखा है तो लास्ट मैच मैंने ग्रैंड लीग की टीम्स भी आपको प्रोवाइड की है। नो डाउट उतनी बेहतर टीम्स नहीं रही है, क्योंकि हेले मैथ्यूज लगभग मैंने हर टीम के अंदर ट्राई किया था। बैटिंग बॉलिंग दोनों से मौका था, अनफॉर्चुनेटली बॉलिंग से विकेट नहीं मिले, सिर्फ दो ओवर्स मिले और बैटिंग में भी कुछ कमाल नहीं कर पाई, तो पॉइंट्स उन्होंने नहीं निकाले, इसलिए ग्रैंड लीग की टीम ज़्यादा अच्छी नहीं रही है। आज के मैच में क्या मैथ्यूज कम करेगी या जिन भी प्लेयर्स पे हम भरोसा कर रहे हैं, जिनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर रहे हैं, वो अपडेट होकर आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, तो ज्वाइन कर लो। शुरुआत कर लेते हैं पिच रिपोर्ट के साथ। अब थोड़ा सा पिच को समझना आसान रहेगा, क्योंकि इसके पहले तो 2016 में women matches हुए थे, बाकी लास्ट मैच आपने देखा है। बैंगलोर की पिच है, बैटिंग फ्रेंडली सरफेस रहेगी, 170 के आसपास स्कोर आपको बनते हुए नजर आया। मुंबई ने आखिरी बॉल पे छक्का मार के स्कोर को चेस भी कर लिया है। सीमर्स ने और स्पिनर्स दोनों को इक्वल असिस्टेंस है, लेकिन लास्ट के मैच में अगर आपने देखा हो ना तो पेसर्स ने थोड़े ज़्यादा विकेट्स निकाले, स्पिनर्स को तो बहुत कम विकेट मिले हैं। अगर आप देखो एलिस कैप्सी ने सिर्फ दो विकेट निकाले, वो भी लास्ट ओवर उनको मिला, वहाँ पे मुंबई को ज़्यादा रन चाहिए थे तो उनको विकेट मिले। साइका इशाक को कोई विकेट नहीं मिला है, राधा यादव को कोई विकेट नहीं मिला, तो जो भी क्वालिटी स्पिनर थे, मैथ्यूज को विकेट नहीं मिला है, उनको विकेट्स नहीं मिले। डेथ में अगर कोई स्पिनर आ जाता है वो डेफिनेटली विकेट ले जाता है, जैसे अमलिया कर और कैप्सी ने लास्ट मैच में विकेट निकाले हैं। तो जो बॉलर्स, जो स्पिनर्स डेथ में बॉलिंग कर रहे हैं सिर्फ उन्हीं को रखो, बाकी पेसर्स को थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना, उनकी इंपॉर्टेंस आज के मैच में बढ़ती है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 133 है, दोनों ही टीम की बैटिंग स्ट्रॉन्ग है और गुजरात जायंट्स को हल्के में मत लेना यार। लास्ट ईयर अगर आपने देखा हो तो टीम ने फोर या फाइव नंबर पर फिनिश किया था, क्योंकि मुनी शुरुआत के मैचेस में इंजर्ड हो गई थी, वॉलवर्ड काफ़ी टाइम के बाद आई थी और लिचफील्ड भी लास्ट ईयर नहीं थी, तो कुल मिला के गार्डनर ने अच्छा किया था। आ, इस मैच के अंदर गुजरात भी ठीक ठाक तरीके से अच्छी है, तो दोनों टीम से आप उम्मीद कर सकते हो 160 से 170 के आसपास स्कोर बना सकती है। मुंबई के पास थोड़े ज़्यादा पावर हिटर है, ज़्यादा बेहतर उम्मीद कर सकते हो। लास्ट मैच दिल्ली ने 171, मुंबई ने लास्ट बॉल पे चेस किया, सात विकेट पेसर्स और चार विकेट स्पिनर, जिसमें से दो विकेट निकाले कैप्सी और दो विकेट अमलिया कर, दोनों को डेथ में मिल गए थे। उसके पहले जो मैच था 2016 में खेला गया था, उस मैच में भी ज़्यादा बड़ा स्कोर नहीं हुआ था। रिसेंटली पिच अगर देखें तो काफ़ी बढ़िया स्कोर। शुरुआत करेंगे मुंबई की पॉसिबल इलेवन के साथ। चेंजेस अब नहीं होंगे, एक मैच ऑलरेडी टीम खेल खेल चुकी है और बढ़िया तरीके से विन भी किया है। और यार चेंजेस नहीं है यार, किसी को मौका नहीं है। शबनम इस्माइल जैसे कि आपको बोला था कि एक्सपीरियंस प्लेयर है तो इजी बॉन्ग की जगह टीम इन्हीं के साथ जाएगी, इनके साथ गई, इन्होंने अच्छा भी किया, प्लेयर अच्छा कर रहा है, ऑब्वियस सी बात है आप ड्रॉप नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अब हम दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं हेले मैथ्यूज़ के बारे में। ग्यारह मैचेस के अंदर सोलह विकेट, सत्ताईस का एवरेज। लास्ट ईयर बहुत बेहतरीन किया था, लास्ट ईयर टीम की हीरो थी, पूरे चार ओवर्स भी मिले थे और बैटिंग भी बढ़िया खासी की हुई थी। बैटिंग अच्छी है और बॉलिंग से भी दो से तीन ओवर है क्योंकि स्पिनर्स को ज़्यादा सपोर्ट इस पिच के ऊपर नहीं देखा गया है। अगर शुरुआत के एक दो ओवर्स अच्छे डालती है तो चार ओवर्स पूरे इनको मिलेंगे, अदरवाइज फिर चार ओवर्स नेटली सीवर जैसे कि लास्ट मैच में उनको दिए थे तो सेम पिच है, उन्हीं को मिलने चाहिए। दो ओवर्स मिलेंगे, बैटिंग से कम करके दे सकती है, कैप्टन वाइस कैप्टन करना है रख सकते हो और बैक करने वाली प्लेयर है। और जो ग्रैंड लीग में जिन्होंने लास्ट मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई किया है नहीं चली है, आज फिर से ट्राई करो। एटलीस्ट अगर ट्वेंटी टीम्स बना रहे हो तो चार से पाँच टीम्स के अंदर बिल्कुल रखो, कम बैक करके देंगी भाई, प्लेयर बहुत अच्छी है और बॉलिंग भी करती है। यस्तिका भाटिया चौबीस का एवरेज और रिसेंट फॉर्म आप देखो ज़्यादा खास नहीं था, लास्ट मैच में बढ़िया बैटिंग की है, विकेट कीपिंग बहुत अच्छी है और बैटिंग से भी आपको थोड़ा बहुत कुछ तो डेफिनेटली करके देगी। विकेट कीपिंग के तौर पे भी आप रख सकते थे क्योंकि सामने वाली टीम के पास विकेट कीपर अच्छी है, लेकिन इनके साथ भी आप जाएंगे तो थोड़ा ज़्यादा बेहतर होगा, अच्छी प्लेयर है। नेटली सीवर ब्रंट अट्ठावन का एवरेज, बारह विकेट, रिसेंट फॉर्म बढ़िया नज़र आ रहा है और अच्छी प्लेयर है, बैटिंग बहुत तगड़ी करती है और बॉलिंग से भी सेम पिच के ऊपर मैच है तो फिर से हम उम्मीद कर रहे हैं दो से चार ओवर्स के बीच तो डेफिनेटली रखेंगी, कम से कम या तो दो डालेंगी या मैथ्यूज ने थोड़ी ज़्यादा अच्छी बॉलिंग की तो चार इनको मिल सकते हैं, या नेटली सीवर ब्रंट की अच्छी बॉलिंग हो तो चार इनको मिलेंगे। दो दो तो दोनों के कंफर्म है, किसी एक के चार हो सकते हैं जो थोड़ा ज़्यादा बेहतर बॉलिंग करे। लास्ट मैच में सीवर ब्रंट ने अच्छी की है तो इन्हें चार मिले, आज हो सकता है मैथ्यूज थोड़ी बेहतर कर दे तो इन्हें चार मिल सकते हैं। हरमनप्रीत कौर की बात करें तो बयालीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म खराब चल रहा था लेकिन जैसे ही बड़ा टूर्नामेंट आता है कैप्टनसी वाली पारी खेल के देती है। लास्ट ईयर भी मुझे याद है शायद पहला ही मैच था मुंबई इंडियंस और सामने वाली टीम तो मुझे याद नहीं आ रही, आरसीबी से जहाँ तक मैच होगा, उस मैच में भी पहले मैच में चेजिंग में बैटिंग आई, लास्ट मैच में चेजिंग की वजह से लोगों ने ड्रॉप किया, उस मैच में भी चेजिंग में बैटिंग आई, शुरुआत के विकेट्स गिरे, फिफ्टी के आसपास रन किए थे लास्ट ईयर भी पहले मैच में, और लास्ट मैच में भी बहुत बेहतर किया है। रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है, टीम के अंदर रखो, फर्स्ट बैट आ रही है कंपलसरी है, पीछे बैटिंग आ रही है, ऊपर वाले प्लेयर्स आज बैक करके देंगे, हेले मैथ्यूज का बल्ला चल सकता है, तो फिर आप ग्रैंड लीग की टीम्स के अंदर थोड़ा बहुत ड्रॉप कर सकते हो। अमेलिया कर की बात करें तो चौंतीस का एवरेज, सत्रह विकेट, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा नजर आ रहा है, बढ़िया प्लेयर है यार। और लास्ट मैच में डेथ में ओवर मिले, एक विकेट सिर्फ मिला हुआ था, एक विकेट उन्होंने डेथ में मैच कप को लास्ट बॉल के अंदर आउट किया था। तो आज के मैच में भी बढ़िया चॉइस है, बैटिंग भी थोड़ी बहुत करके दे सकती है। पूजा वस्त्रकर की बात करें तो लास्ट मैच में क्लियरली आपसे मना किया था कि ट्राई करने वाली प्लेयर नहीं है यार, क्योंकि हरमनप्रीत कौर सिर्फ दो ओवर्स देती है, या तो ओवर्स ही नहीं मिलते और बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है। बैटिंग आई भी थी तो ज़्यादा कुछ नहीं कर पाई थी। आज के मैच में मैं फिर से ट्राई नहीं कर रहा हूँ। ग्रैंड लीग की एक दो टीम्स पर रख लेना, क्योंकि अगर लास्ट के ओवर्स में, लास्ट में ही मिलेंगे, शुरुआत में तो इनको ओवर्स टीम दे ही नहीं रही है। लास्ट में पंद्रह के बाद एक दो ओवर्स मिल सकते हैं, बढ़िया करती है तो डेथ में एक आध विकेट ले जा सकती है। अमनजोत कौर नहीं है टीम के अंदर, लास्ट मैच और टीम ने बॉलिंग नहीं दी है और बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे है। संजना के बात, बारे में बात करें तो एक बॉल के अंदर छः रन बना है भाई, छक्का मार के टीम को विन करा है। आज के मैच में टीम थोड़ा सा ऊपर प्रमोशन देना चाहेगी, अगर बैटिंग आती है। ग्रैंड लीग की टीम्स में रख सकते हो, कुछ ही टीम्स में, एक दो टीम्स में सिर्फ ट्राई करना। टीम अगर ऐसा सोचे कि भाई हार्ड हिटर टाइप की प्लेयर है, पहली बॉल पर छक्का मारा है लास्ट मैच के अंदर, तो थोड़ा सा ऊपर बैटिंग मिल सकती है। शबनम इस्माइल दोनों कंडीशन के अंदर रखो, एक्सपीरियंस प्लेयर है। लास्ट मैच में भी दो विकेट हो रहे थे और मैंने आपसे क्लियरली वीडियो के अंदर बोला था, सामने वाली टीम के पास अगर इनएक्सपीरियंस प्लेयर है, जैसे कि लास्ट मैच में शेफाली वर्मा थी, तो शबनम इस्माइल भाई wicket to wicket fast bowling करके विकेट ले ही जाती है। और लास्ट मैच में कुछ वैसा ही हुआ। स्मॉल लीग में मैंने बिल्कुल ट्राई किया था शेफाली वर्मा को, बाकी ग्रैंड लीग के अंदर हमने ड्रॉप किया था, जिसका फायदा हमें मिला है। आज के मैच में भी सामने वाली टीम्स के कौन से प्लेयर्स को शबनम इस्माइल आउट कर सकती है, वो भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। नेक्स्ट बात करें कि ये था ना पाँच मैचेस के अंदर एक विकेट, लास्ट मैच में सिर्फ दो ओवर्स मिले, तो थोड़ा ट्राई नहीं कर रहे हैं। साइका इशाक ग्यारह मैचेस में पंद्रह विकेट, लास्ट ईयर बहुत अच्छा रहा था। आज का, आज के मैच में अगर सेकंड बॉलिंग आ रही तो फिर से ट्राई करो, बॉलर अच्छे हैं और पावर प्ले में बॉलिंग करती हैं। पावर प्ले में तो सामने वाला प्लेयर अगर अटैकिंग है तो विकेट दे सकता है बिल्कुल गलती करके। और सामने वाली टीम के पास ओपनर्स तो खैर अच्छे हैं, वन डाउन टू डाउन वाले बैट्समैन को खतरा दे सकती है। ठीक है, गुजरात की जायंट्स की पॉसिबल इलेवन देख लेते हैं, स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हो। लगभग यही प्लेयर्स खेलते हुए नजर आएंगे आपको। एक आध चेंज यहाँ पे बन सकता है, या तो टीम कैथरीन ब्राइस की जगह एक ऑप्शन बनता है कि या तो आप टाहू को खिला लो, टाहू को या कैथरीन ब्राइस को खिला लो। कैथरीन ब्राइस थोड़ा सा ऑलराउंडर का ऑप्शन देती है, हालांकि जिन लोगों को नहीं पता टाहू भी बढ़िया बैटिंग कर लेती है, अच्छी खासी बैटिंग करती है, बॉलिंग सेक्शन में दे के रखी है। तो टीम के पास सिर्फ एक मौका है, या तो आप कैथरीन ब्राइन को खिलाएं, ब्राइस को खिलाएं, या फिर आप टाहू को खिला सकते हैं। बैथ मूनी, लिचफील्ड और यहाँ पे गार्डनर तीनों कंफर्म है। लिचफील्ड की जगह वॉलवर्ड भी एक अच्छा ऑप्शन रहेंगी, अगर टीम उनके साथ जाना चाह रही तो उनको भी थोड़ा सोच सकती है। तो दो हल्के से डाउट बने हुए हैं जो आपको टॉस के बाद थोड़े और बेहतर तरीके से क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं और अब हम सीधा बात कर लेते हैं यहाँ पे प्लेयर्स के बारे में। बैथ मूनी से शुरुआत करते हैं। लास्ट ईयर एक ही मैच खेला था और पहले ही मैच में इंजर्ड हो गई थी भाई, और शायद उसी मैच में बैटिंग नहीं की थी, मुझे जहाँ तक याद है। विकेट कीपिंग करते से ही इंजर्ड हो गई और पूरा wpl नहीं खेली है। रिसेंट फॉर्म आप देखो बहुत ज़्यादा बेहतरीन है भाई, बहुत अच्छी प्लेयर है, आउट करना बहुत मुश्किल है। टी ट्वेंटी के अंदर फोर्टी वन का एवरेज है, और इस साल जो wpl खेला था वहाँ पे भी आग लगा के रखी हुई थी। तो मूनी बहुत बेहतर चॉइस है आज के मैच में भी, कैप्टन भी कर सकते हो। ये ऐसी बैट्समैन है जो कई बार कैप्टन भी बन जाती हैं। पाँच मैच में से तीन मैचेस में या दो मैचेस में आसानी से कैप्टन बनती है। तो स्मॉल लीग में जो लोग डिफरेंट करना चाह रहे हैं कैप्टन या वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज ग्रैंड लीग की कुछ टीम्स में जरूर से जरूर ट्राई करना, अच्छी बैट्समैन है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें लिचफील्ड, सैंतीस का एवरेज टी ट्वेंटी आई के अंदर पहली बार खेलेगी यहाँ पे wpl. और यार लिचफील्ड और वॉलवर्ट दोनों में से टीम किसी एक के साथ जा सकती है। थोड़ा ज़्यादा बेहतर फॉर्म लिचफील्ड का है, वॉलवर्ट का फॉर्म थोड़ा ख़राब है, इसलिए लिचफील्ड को फिलहाल यहाँ मेंशन किया हुआ है। लिचफील्ड खेलती है तो रख सकते हो क्योंकि अच्छी बैट्समैन है और टी ट्वेंटी आई के अंदर अच्छी करती है, हिटर टाइप की प्लेयर है, बीस तीस रन आसानी से करके देती है, तो रखा जा सकता है। नेक्स्ट बात करें हरलीन देओल, अट्ठाईस का एवरेज है, एक विकेट। बॉलिंग से उम्मीद बहुत कम है क्योंकि बॉलिंग ज़्यादा मिलती नहीं है और बैटिंग ठीक है, ठीक है, बीस पच्चीस वाले प्लेयर तो आसानी से है। थोड़ा स्ट्राइक रेट कम रहता है इसलिए टी ट्वेंटी आई के अंदर हम अंदर हम ज़्यादा प्रेफर नहीं करते, क्योंकि अगर आप पच्चीस बॉलों के अंदर पच्चीस ही रन बना रहे हो और सामने वाला कोई दूसरा प्लेयर अगर बीस बॉल है या पंद्रह बॉल भी खेल गया तो वो तीस से पैंतीस रन बना सकता है, तो वो ज़्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी हरलीन देओल कल कई बार आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस भी कर जाती है। लास्ट ईयर मुझे एक मैच याद है साठ सत्तर वाली पारी भी खेल दी थी। तो आज के मैच में फर्स्ट बैट आ रही है तो थोड़ा सोच सकते हो टीम के बारे, टीम में रखने के बारे में, बाकी ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है हमारे पास। नेक्स्ट बात करें एशले गार्डनर, उनतीस का एवरेज, दस विकेट। लास्ट ईयर ठीक ठाक करते हुए नजर आई थी और बहुत कमाल का सीजन तो नहीं रहा था, लेकिन कुछ मैचेस वन साइडेड इन्होंने फिर भी जिताए हुए थे। आज के मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो यार, वाइस कैप्टन तो कर सकते हो। जो लोग मैथ्यूज के साथ नहीं जाना चाह रहे हैं वो एशले गार्डनर को कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। बैटिंग ऑर्डर भी ठीक ठाक है, टू डाउन बैटिंग बढ़िया करेंगी और बॉलिंग से पूरे चार ओवर्स हैं, कई बार डेथ में भी ओवर मिल जाते हैं और अपनी टीम के लिए तो ज़्यादातर डेथ में बॉलिंग करते हुए नजर आती है। यहाँ पे भी मुझे उम्मीद है मूनी ऑस्ट्रेलिया, गार्डनर ऑस्ट्रेलिया उसी तरीके से यूज़ करेंगे जहाँ ऑस्ट्रेलिया में मैग लैनिंग इनको यूज़ करती थी डेथ के लिए और कई बार शुरुआत के ओवर्स के लिए। तो गार्डनर को रखो और कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। कैथरीन ब्राइस छत्तीस का एवरेज, सैंतीस विकेट निकाले हैं, रिसेंट फॉर्म बढ़िया यार, अच्छी प्लेयर है और ज़्यादातर आपको एवरेज पॉइंट्स निकाल के देती है, तो टीम के अंदर रखो अगर खेल रही है, नहीं खेल रहे इनकी जगह टाऊ को मौका मिला है तो फिर आप उनके साथ जा सकते हो। नेक्स्ट बात करें हेमलता, तीस का एवरेज है, बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे, सिर्फ ग्रैंड लीग की एक आध टीम में ट्राई करना। वेदा कृष्णमूर्ति बैटिंग ऑर्डर नीचे, हिटर टाइप की प्लेयर है और थोड़ा बहुत स्कोर आपको करके दे सकती है, फिलहाल हमारी टीम के अंदर नहीं रहेगी। स्नेह राणा पाँच मैचेस में पाँच रन, लास्ट ईयर बैटिंग तो नहीं की थी लेकिन बॉलिंग लगातार एक दो एक दो विकेट निकाले हुए थे और आज के मैच में भी मैं समझ रहा हूँ कि दो ओवर्स के आसपास है, चार हम नहीं बोलेंगे क्योंकि टीम की कैप्टन नहीं है। अगर टीम की कैप्टन होती तो फिर आप चार ओवर्स की उम्मीद कर सकते थे। जैसे लास्ट मैच आप देखो, राधा यादव प्रॉपर बॉलर है, एलिस कैप्सी पार्ट टाइमर है, एलिस कैप्सी ऑलराउंडर है, उतनी बेहतर बॉलर नहीं है, लेकिन इसके बावजूद लास्ट ओवर मैग लैनिंग ऑस्ट्रेलिया की कैप्टन और एलिस कैप्सी जो WBBL है, दोनों सेम टीम में खेलती थी तो फिर उन्होंने उनको थोड़ा प्रेफरेंस दी। राधा यादव अगर वो ओवर्स डाल ओवर डालती तो मुझे लग रहा था फिर शायद मुश्किल हो जाता मुंबई के लिए। ऐसे ही आज के मैच में स्नेह राणा के साथ हल्का सा मजाक हो सकता है, दो के आसपास ओवर आएगा तो सिर्फ टीम में रखो, और स्मॉल लीग में अगर रिस्क लेना है किसी दूसरे प्लेयर को ट्राई करना है तो उनको ड्रॉप कर सकते हो। मेघना सिंह की बात करें, आठ मैच में छः विकेट, रिसेंट फॉर्म ज़्यादा खास नहीं है, फर्स्ट बॉल आ रही है तो ही रखो। एम आई के ज़्यादा विकेट्स नहीं गिरते हैं, लास्ट मैच में गिरे क्योंकि बड़ा टारगेट चेस कर रहे थे। नेक्स्ट बात करें, मन्नत कश्यप नहीं है टीम के अंदर, शबनम शाकिल को एक्सपीरियंस नहीं है, और जिन प्लेयर्स को एक्सपीरियंस नहीं है ना उनमें से किसी एक एक को आप जीएल के अंदर जरूर रोटेट करना। जैसे लास्ट मैच के अंदर अरुंधति रेड्डी बिल्कुल एक्सपीरियंस नहीं था, दूर दूर तक किसी ने ट्राई नहीं किया, मैंने भी नहीं किया था भाई, किसी भी टीम में मैंने ट्राई नहीं किया था ग्रैंड लीग में। आप ऐसे डिफरेंट बॉलर को एक आध टीम में जरूर ट्राई करो, अगर एक दो ओवर शुरुआत के अच्छे वो डालती है तो फिर पूरे चार ओवर्स आपको डाल के दे सकते। नेक्स्ट बात करें सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो नेट सीवर ब्रंट, मैथ्यूज और गार्डनर तीनों बढ़िया चॉइस है। जिन लोगों को मैथ्यूज से थोड़ा सा डर लग रहा है वो गार्डनर या ब्रंट के साथ चले जाओ, लेकिन मैं थोड़ा सा मैथ्यूज को आज के मैच में बैक करूंगा और मैथ्यूज और ब्रंट के साथ मैं जाना चाह रहा हूँ, क्योंकि ज़्यादा विकेट्स एम आई के गिरेंगे नहीं, तो गार्डनर के पास या तो एक विकेट होगा या तो दो विकेट होगा, और एम आई की बॉलिंग है कमाल की, तो गार्डनर बैटिंग से उतनी बेहतर नहीं कर पाएगी। फिर भी जो लोग गार्डनर को करना चाह रहे हैं तो फर्स्ट बैट आ रही है तो कर सकते हो, बैटिंग में थोड़ा ज़्यादा अच्छा कर सकती है, चेजिंग में बैटिंग उतनी बेहतर नहीं करती है। ग्रैंड लीग में captain vice captain Mooney, Amelia Kerr और शबनम इस्माइल के साथ आप जा सकते हो। फिक्स प्लेयर्स की बात करें तो विकेट कीपिंग सेक्शन में मूनी के साथ मैक्सिमम टीम में Harmanpreet Kaur, Hayley Matthews, Nat Sciver Brunt, Amelia Kerr, Gardner और यहाँ से शबनम इस्माइल। लगभग आपको पाँच छः सात प्लेयर्स मिल गए जो आपको मैक्सिमम टीम में ट्राई करना है। इनमें से बहुत कम चांस है कि एक भी प्लेयर फेल हो। जैसे लास्ट मैच में जो मैंने आपको फिक्स प्लेयर बताया ना, सिर्फ उसमें से हेले मैथ्यूज फेल हुई है। आज के मैच में चांसेस है पूरे प्लेयर्स आपको चल के देंगे। हरमनप्रीत कौर चेजिंग में थोड़ा उतना बेहतर नहीं करती है, फर्स्ट बैट आ रही है तो फिर इनकी बैटिंग कंफर्म हो जाएगी। ट्रम्प प्लेयर्स की बात करें तो वॉलवर्ट, साइका शाक, टहू, स्नेह राणा और हरलीन देओल आज के मैच में ट्रम्प प्लेयर्स होंगी। अब हम बात कर लेते हैं कंडीशन के अकॉर्डिंग फ्लॉप प्लेयर के बारे में। शुरुआत करते हैं यहाँ से, और पहला नाम है यष्टिका भाटिया। अच्छी प्लेयर है, ज़्यादातर आपको एवरेज पॉइंट्स निकाल के देती है। आज के मैच में अगर टाऊ खेलनी है तो शुरुआत के ओवर्स लेके आएंगी, वहाँ पे चांसेस है कि अपना विकेट खो दें। अगर टाऊ नहीं है तो आप फिर रख सकते हो यष्टिका भाटिया को। और आज के मैच में तो ऑप्शन है क्योंकि आपके पास विकेट कीपिंग है, मोनी तो फिक्स ही है भाई, मोनी तो सबके पास रहेगी। यष्टिका को रखना है या नहीं रखना है, टाऊ खेल रही तो थोड़ा खतरा रहेगा, नहीं खेल रही है तो फिर आप लेके चल सकते हो। इसके अलावा लॉरा वॉलवर्ट रिसेंट फॉर्म थोड़ा सा ख़राब है, सेकंड बॉलिंग के अंदर या तो शबनम इस्माइल या तो फिर आपको नेट सीवर ब्रंट, दोनों कमाल की बॉलिंग कर रही है, विकेट लेके दे सकती है। सिर्फ रिसेंट फॉर्म ख़राब है इसलिए स्मॉल लीग में नहीं करना है तो ग्रैंड लीग में कर लो, कंडीशन के अकॉर्डिंग आप ड्रॉप कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट टीम की बात करें, ग्रैंड लीग की टीम देख लेते हैं। फर्स्ट टीम मुंबई अगर बैटिंग फर्स्ट करके डोमिनेट कर रहा है तो मैं मैथ्यूज़ को फिर से बैक कर रहा हूँ यार, कुछ ना कुछ अच्छा करके देंगे। और नेट सीवर ब्रंट को वाइस कैप्टन मैंने किया है। इसके अलावा यहाँ पे आप देखो मुंबई के थोड़े ज़्यादा बैट्समैन मेरे पास हैं और मुंबई के दो ऑलराउंडर्स भी लिए हैं। शाइका शाह पीछे बॉलिंग में थोड़ा प्रेशर डाल सकते हैं अगर बड़ा स्कोर रहा। यहाँ से फिर मैंने टऊ को ट्राई कर लिया है। टऊ और कैथरीन ब्राइस में से फिक्स नहीं है, जो खेल रहा है आप उसको थोड़ी ज़्यादा टीम्स के अंदर ट्राई करें। नेक्स्ट टीम की बात करें, मुंबई अगर बॉलिंग फर्स्ट करके डोमिनेट कर रहा है तो गार्डनर को फिर मैंने कैप्टन किया है। फर्स्ट बैट के अंदर गार्डनर बीस तीस रन बना सकती है और अगर थोड़ा बहुत भी ठीक स्कोर कर दिया डेढ़ सौ के आसपास गुजरात ने तो मुंबई फिर एक आध दो विकेट दे सकती है इनको। और नेट सीवर ब्रांड को वाइस कैप्टन किया है। नेक्स्ट टीम की अगर बात करें तो गुजरात बैटिंग फर्स्ट करके डोमिनेट कर रहा है तो फिर मैंने मूनी के साथ गार्डनर को कैप्टन वाइस कैप्टन किया है। मूनी कमाल की बैट्समैन है और बाकी आप देख सकते हो फिर वॉलवर्ड भी मेरी टीम के अंदर रहेंगी। वॉलवर्ट या लिचफील्ड जो खेल रहा है उसके साथ आप जा सकते हो। नेक्स्ट टीम की बात करें तो गुजरात बॉलिंग फर्स्ट करके अगर डोमिनेट कर रहा है तो फिर मैंने यहाँ पे नेट सीवर ब्रांड कमाल की बैट्समैन को कैप्टन किया और गार्डनर को वाइस कैप्टन किया है। और फिर यहाँ पे आप देखो हरलीन देओल को भी मैंने अपनी टीम के अंदर रख लिया है। अगर ऐसा मैच हो जाता है कि मुंबई की फर्स्ट बैट में आपने 140 150 के आसपास सबको रोक लिया तो सामने वाली टीम के जो टॉप थ्री बैट्समैन है वो मैंने फिर अपनी टीम के अंदर ले लिए, चेस करने में मदद कर सकते हैं। अब हम हमारी स्मॉली की टीम देखेंगे। उसके पहले वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लग रहा है, पसंद आ रहा है, वीडियो को लाइक करके चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो। चलिए दोस्तों, अब हम देख लेते हैं हमारी टीम। उसके पहले जो भी दोस्त अभी तक टेलीग्राम पे नहीं आए तो टेलीग्राम चैनल का पार्ट आप बन सकते हो। डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में आपको पेन लिंक मिलेगा। फाइनल जो टीम अपडेट के साथ वो मैं आपको यहाँ शेयर करूँगा। और लास्ट मैच भी देख लो यार, लास्ट मैच डिसेंट ट्राई, क्योंकि हरमनप्रीत कौर को ट्राई किया था, काफ़ी सारे लोग ने जेमिमा रॉड्रिग्स को ट्राई किया था। बाकी टीम ऑलमोस्ट सबकी सेम सेम ही थी। इसी डिफरेंस से हमने ठीक ठाक रिजल्ट ले लिया है, मतलब क्लीन स्वीप तो नहीं हुआ है लेकिन फिर भी एवरेज रिजल्ट लास्ट मैच के अंदर रहा है। आप देखो तो जेमिमा रॉड्रिग्स के लगभग 66 पॉइंट थे और हरमनप्रीत कौर के 44 पॉइंट थे, और यही 14-15 पॉइंट का डिफरेंस काफ़ी सारे लोगों के सामने हमने इनसे विन किया है, ठीक है। इसके अलावा पीएसएल पीएसएल में भी ठीक ठाक रिजल्ट लास्ट मैच के अंदर रहा है और यार wpl के वीडियोस में आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। पीएसएल की डायरेक्ट टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाती है तो उसलिए भी आप ज्वाइन कर सकते हो। चलिए शुरुआत करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन के साथ। तो विकेट कीपिंग में मेरे पास यष्टिका भाटिया और मूनी दोनों मेरे पास हैं। बाकी पीछे बैटिंग आ रही है और टऊ खेलनी है तो यष्टिका को ड्रॉप कर सकते हो। और टऊ अच्छी बॉलर है यार, शुरुआत में बढ़िया स्विंग उनको देखने को मिलती है और इस पिच के ऊपर शुरुआत के जो फास्ट बॉलर है वो अच्छा कर रहे हैं। मैरिजान कप आपने लास्ट मैच के अंदर देखा, आपने लास्ट मैच के अंदर सब शबनम इस्माइल देखा, दोनों ने पहला पहला विकेट काफ़ी जल्दी निकाल दिया। मूनी हमारे पास है। इसके अलावा बैटिंग सेक्शन से हरमनप्रीत कौर, वॉलवर्ट दोनों मेरे पास है। इसके अलावा वॉलवर्ट अगर नहीं खेल रही है तो लिचफील्ड के बारे में आप सोच सकते हो, दोनों को नहीं रखना है, एक्स्ट्रा ऑलराउंडर के साथ भी जा सकते हो। एक हर हरलीन देओल ज़्यादा बेहतर रिकॉर्ड्स नहीं है, इसलिए मैं फ़िलहाल ट्राई नहीं कर रहा हूँ। और ये दोनों बैट्समैन को मौका थोड़ा सा कम है और मौका कम है तो भाई ट्राई करने से ज़्यादा सेंस नहीं है। फिलहाल वॉलवर्ट को मैंने अपनी टीम के अंदर रखा है। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो हेले मैथ्यूज, नेट सीवर ब्रंट, अमलिया कर, यहाँ पे गार्डनर और एस राणा। चारों मेरे, पांचों मेरे पास है। एक चॉइस और बननी है यहाँ पे, कैथरीन ब्राइस अगर खेल रही है तो एक्स्ट्रा किसी बैट्समैन की प्लेस पे, जैसे मैंने फिलहाल वॉलवर्ट को लिया है, उनकी प्लेस पे आप कैथरीन ब्राइस को भी ले सकते हो। जो लोग नहीं जानते, बढ़िया प्लेयर है, स्कॉटलैंड की प्लेयर है और अपनी टीम के लिए जान है भाई, जान है अपनी टीम के लिए। एक सारा ब्राइस, एक कैथरीन ब्राइस है, दोनों बहन बहन है, दोनों बढ़िया खेलती है अपनी टीम के लिए। ये ऑलराउंडर है, फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर है, बढ़िया बॉलिंग करती है। अगर खेलती है दो से तीन ओवर्स डालेंगी और बैटिंग ऑर्डर थ्री डाउन या फोर डाउन कर सकती है, तो रख सकते हो। फिलहाल मैंने नहीं रखा है, मैं फिलहाल टहू के साथ जा रहा हूँ और टहू नहीं खेल रही है तो फिर कैथरीन ब्राइस खेलेंगी, फिर आप उनको रख सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से स्माइल, टहू दोनों बढ़िया चॉइस। इसके अलावा पूजा वस्त्रकार को ज़्यादा ओवर्स मिलते नहीं है। साइका शाक आज के मैच में थोड़ा कम बैक कर सकती है, तो पीछे बॉलिंग आ रही है, रख सकते हो। बड़े स्कोर का अगर प्रेशर रहता है तो अपना विकेट लेके दे सकती है। बाकी ये जो डिफरेंट प्लेयर्स हैं इनके स्टैट्स आपने देख लिए, थोड़े कम ही प्लेयर्स को मौका मिलता है और अगर खेलती भी है ना तो बहुत ज़्यादा डिफरेंट ट्राई मत करना भाई, बहुत ज़्यादा डिफरेंट अगर आप ट्राई करोगे पता चला उस बॉलर को एक भी ओवर नहीं दिया, कई बार ऐसा भी होता है क्योंकि टीम थोड़ा जीतने को देखती है और जो इंपॉर्टेंट बॉलर है, जो इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं, उनको ज़्यादा मौका मिलता है। लास्ट मैच अगर आप देखो पूजा को सिर्फ दो ओवर्स मिले, नेटली सीवर को चार ओवर्स मिले, क्योंकि टीम यहाँ पे थोड़ा जीतने को देखती है। ऐसा नहीं है कि नए प्लेयर्स को मौका ही मौका देना है, जीतने के लिए ज़्यादा खेलते हैं प्लेयर्स तो नए प्लेयर को थोड़ा कम मौका मिलता है। तो बहुत सोच समझ के आप ट्राई करना, किसी की स्टैट्स अगर आपको बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव लग रहा है तो उसे फिर आप अपनी टीम के अंदर रख सकते हो, ठीक है। तो कुछ इस तरीके की टीम है। कैप्टन मैंने किया है यहाँ पे नेट सीवर ब्रंट को, वाइस कैप्टन हेले मैथ्यूज मैं बैक कर रहा हूँ। आज के मैच में या तो बैटिंग अच्छी होगी या तो बॉलिंग अच्छी होगी और सामने वाली टीम के पास बहुत ज़्यादा स्ट्राइक बॉलर नहीं है, बहुत ज़्यादा स्ट्राइक बॉलर नहीं है। अगर आप देखो टहू भी नहीं खेल रही है तो फिर फास्ट बॉलर में कोई स्ट्राइक बॉलर मुझे नज़र नहीं आ रहा है, तो फिर मैथ्यूज़ के चांसेस हैं बढ़िया बैटिंग करके दें। इसके अलावा गार्डनर फर्स्ट बैट आ रही है, इनके साथ जा सकते हो। काफ़ी सारे लोग अमेलिया कैर के साथ भी जा रहे हैं, इनको रखना है ग्रैंड लीग में रखो, बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे है तो मौके वाइज अगर देखा जाए तो नेट सीवर ब्रंट और मैथ्यूज़ के पास थोड़ा ज़्यादा मौका रहता है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके की हमारी टीम है। फाइनल जो टीम रहेगी अपडेट के साथ वो मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर करूंगा, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक है। वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लग रहा है, पसंद आ रहा है, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। टेलीग्राम पर फाइनल टीम और ग्रैंड की टीम आपको मिल जाएगी। Thank you and thank you so much.